साठ साल में रिटायर हो जाना था साठ साल में बूढ़ा हो जाता हमरा साठ साल हो गया तो हम एकदम बूढ़ा हो गए हैं।
हम्म,
साठ साल में कोई बूढ़ा नहीं होता है, ये बहाना हो सकता है।
हम्म,
खेत के कागज ऑनलाइन हो रहा है अभी सर्वे में, तो सब किसान के ऑनलाइन करने आता है, सेंटर है ना ऑनलाइन करने वाला।
हम्म, हम्म, जी।
आप लेट जाइएगा कि ऑनलाइन मेरा काम नहीं कर रहा है, ऑफलाइन में बनाए, तो प्रिंसिपल नहीं बनाने देता है, नहीं बनाने देता है तो आपका तनख्वाह कटता है।
हम्म।
ये तो सिस्टम के बियॉन्ड जाना चाहते हैं, तो सिस्टम तो सिस्टम है।
शिक्षकों में काफी आक्रोश है कि वो स्कूल आ रहे हैं उसके बाद भी वेतन की कटौती होगी, तो उन शिक्षकों को क्या कहना चाहिए?
ये रात दिन हम शिक्षक में रहते, कहाँ कोई शिक्षक कहता है। अभी तो यहाँ से बीस गो शिक्षक गया, जो बाल झाड़ के इधर उधर नेतागिरी में घूमल चल रहा था उसको आक्रोश होगा, वो अपना नेतागिरी कर रहा है।
हम्म,
जनरल आदमी में कोई आक्रोश नहीं है। शिक्षा विभाग बिगड़ा हुआ कभी था ही नहीं, खास करके शिक्षक नहीं बिगड़ा हुआ था, उनके जो पदाधिकारी हैं माल वसूलने में वो बिगाड़े हुए थे।
अच्छा। नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। बिहार में लगातार शिक्षक का जो मुद्दा है वो गर्माता हुआ नजर आ रहा है, जहां अब हर चीज ऑनलाइन होते हुए नजर आ रही है, अटेंडेंस से लेके सैलरी तक। अब ये खबर आ रही है कि अगर आपके शिक्षक कोष जो ऐप है, अगर उसमें आपका अटेंडेंस नहीं बनता है तो आपकी सैलरी कटेगी। इसी मुद्दे पर खास बातचीत करने के लिए हमारे साथ बीजेपी एमएलसी Nawalkishore Yadav है, सीधे जुड़ते हैं। सर, सबसे पहले तो आप ये ऑनलाइन जो अटेंडेंस बन रहा है इसको कैसे देख रहे हैं?
ऑनलाइन कौन काम नहीं हो रहा है?
जी।
भारत में जितने काम है सब ऑनलाइन हो रहा है।
जी।
ऑनलाइन परीक्षा हो रहा है, ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई हो रहा है, ऑनलाइन एडमिट कार्ड भेजे जा रहे हैं, ऑनलाइन सेंटर भेजे जा रहे हैं।
हम्म, जी। हम्म, हम्म,
तो ऑनलाइन अगर टीचर का अटेंडेंस हो गया तो कौन पहाड़ गिर गया भाई? सब काम ऑनलाइन हो रहा है, तो टीचर की अटेंडेंस को ऑफलाइन माना जाए, ऐसा कौन नियम बन जाए? ये कोई बड़ी बात नहीं है कि ऑनलाइन बन रहा है। ऑनलाइन सरकार का और सिस्टम का जो लागू होता है सिस्टम, उस सिस्टम में सबको आना पड़ता है।
जी। लेकिन, अ, शिक्षकों का कहना है, खासकर उन शिक्षकों का जो बुजुर्ग हो गए हैं, थोड़े से ज़्यादा उम्र के हैं, उनको ऑनलाइन भरना नहीं आ रहा।
नहीं, अब जब बुजुर्ग हो गए वो सब सस्पे एथी हो गए, रिटायर्ड हो गए, अब सब नौजवाने हैं।
हम्म,
अब बहुत बूढ़ा कोई टीचर नहीं होता। साठ साल में रिटायर हो जाना था, साठ साल में बूढ़ा हो जाता। हमरा साठ साल हो गया तो हम एकदम बूढ़ा हो गए हैं।
हम्म,
साठ साल में कोई बूढ़ा नहीं होता है, ये बहाना हो सकता है।
हम्म,
और ऑनलाइन जिसको नहीं करना आता, खेत के कागज ऑनलाइन हो रहा है अभी सर्वे में, तो सब किसान के ऑनलाइन करने आता है, सेंटर है ना ऑनलाइन करने वाला, तो ऑनलाइन करता है।
हम्म, हम्म, जी।
ये कोई जद्दोजहद का मामला नहीं है।
ये सिस्टम है तो सिस्टम में चलना पड़ेगा।
शिक्षा कोष जो ऐप है उसमें ऑनलाइन अटेंडेंस बनाने में काफ़ी दिक्कत हो रही है, ऐसा शिक्षकों का भी कहना है और काफ़ी मीडिया पोर्टल्स के माध्यम से भी खबर चल रही है कि उसमें अपडेट नहीं होता। स्कूल में शिक्षक आते हैं उसके बाद भी अपडेट नहीं हो रहा, लेकिन जब सैलरी कट रही है तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है शिक्षकों को।
नहीं, उसमें ऑनलाइन नहीं अगर लेता है तो ऑफलाइन भी वहाँ अटेंडेंस रजिस्टर रखे रहते हैं।
जी। जी जी।
आप टाइम पर रहेंगे तो ऑफलाइन भी अटेंडेंस रजिस्टर पर अटेंडेंस बनते हैं, प्रिंसिपल के सामने रखा रहता है।
हम्म। हम्म हम्म, जी।
इसलिए आप लेट जाइएगा कि ऑनलाइन मेरा काम नहीं कर रहा है, हम ऑफलाइन में बनाए तो प्रिंसिपल नहीं बनाने देता है, नहीं बनाने देता है तो आपका तनख्वाह कटता है।
हम्म।
तो ये तो कोई बात है नहीं, ये तो सिस्टम के बियॉन्ड जाना चाहते हैं, तो सिस्टम तो सिस्टम है।
शिक्षकों में काफ़ी आक्रोश है कि वो स्कूल आ रहे हैं उसके बाद भी वेतन की कटौती होगी, तो उन शिक्षकों को क्या कहना चाहिए?
ये रात दिन हम शिक्षक में रहते, कहाँ कोई शिक्षक कहता है? अभी तो यहाँ से बीस गो शिक्षक गया, अभी शिक्षक बैठल हैं, ये भी शिक्षक बैठल हैं, कहाँ कोई में आक्रोश है? जो बाल झाड़ के इधर उधर नेतागिरी में घूमल चल रहा था उसको आक्रोश होगा, वो अपना नेतागिरी कर रहा है।
हम्म।
जनरल आदमी में कोई आक्रोश नहीं है।
सर क्या लगता है कि जो चीज़ें ऑनलाइन हो रही है उससे सुधार होगा शिक्षा विभाग में? क्योंकि अक्सर बिहार में शिक्षा विभाग इसीलिए ही बदनाम है क्योंकि शिक्षक जो है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब काम नहीं करना चाहते थे, लेकिन जिस तरीके से के के पाठक की बात करें हम या फिर एस सिद्धार्थ की बात करें, उनके आने से शिक्षा विभाग में सुधार हुआ है?
शिक्षा विभाग बिगड़ा हुआ कभी था ही नहीं, खास करके शिक्षक नहीं बिगड़ा हुआ था।
अच्छा।
उनके जो पदाधिकारी हैं माल वसूलने में वो बिगाड़े हुए थे, वो माल वसूलना कम कर देंगे और स्कूल कॉलेज ऑनलाइन और ऑफलाइन से बेहतर नहीं चलते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो उस उसको जब तक प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा, साबसी नहीं मिलेगा, ये ब्रेन ड्रेन का काम है।
हम्म।
हंटर भांज के आप पढ़ाई की बात नहीं कर सकते हैं। और आज भी शिक्षा जगत में सिर्फ अटेंडेंस की बात की जा रही है, शिक्षकों की उपस्थिति की बात की जा रही है, न कि सिलेबस की बात किया जा रहा हो, न कि एग्जामिनेशन की बात किया जा रहा हो, न कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात की जा रही हो।
हम्म।
ऐसा कहीं चर्चा आप लोग नहीं सुनेंगे, सिर्फ शिक्षक के अटेंडेंस की बात ही सुने जा रहे हैं।
तो देखिए सीधे तौर पे कहा है कि अगर आप ऑनलाइन अटेंडेंस नहीं बना सकते तो कम से कम ऑफलाइन तो बना सकते हैं। और सीधे तौर पे जो शिक्षक ऑनलाइन अटेंडेंस नहीं बना रहे हैं, कहीं ना कहीं वो अपनी कमियों को छुपाते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर आप ऑनलाइन अटेंडेंस नहीं बनाते और अपडेटेड नहीं रहेंगे तो आपकी सैलरी में कटौती तो ज़रूर होगी, लेकिन इसका उपाय भी है। आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।